लें जनाब, तो आपकी पहली streamlit की ऐप अब हम बनाने वाले हैं और इस streamlit की ऐप को बड़ी गौर से देखिएगा। देयर आर फ्यू फंक्शंस जो इन्होंने नए इंट्रोड्यूस करवाए हैं and I am going to use those functions as well. तो मेरे साथ साथ कोडिंग कीजिएगा, कोडिंग की स्क्रीन आपके सामने है। आपने सबसे पहले एक ऐप का फोल्डर बनाना है। यहाँ पे मैंने बनाया zero one app underscore test, उसके अंदर ऐप डॉट पाई की एक फ़ाइल बना लेनी है। मैं दोबारा से बनाता हूँ ऐप डॉट पाई की file just to show you कि कैसे काम करती है। ऐप डॉट पाई, ये मैंने फ़ाइल बना ली। अब फाइल बनाने के बाद आपने यहाँ पे जो काम करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपने यहाँ पे लिखना है import streamlit as S T, ठीक है। इंपोर्ट कर ली आपने streamlit. अब जब आप streamlit को इंपोर्ट करते हैं then you can actually utilize the power of Streamlit inside this Python file. आप जुपिटर नोटबुक पे ये काम नहीं कर रहे, आप ये काम कर रहे हैं python की डॉट पाई फाइल में। सबसे पहला काम है adding title of your app. उसके लिए आप क्या करते हैं, एस टी लिखेंगे, डॉट लगाएंगे। जैसे ही आप डॉट लगाएंगे तो आपके पास डिफरेंट किस्म की ऑप्शन स्टार्ट होंगी, लाइक डॉट टाइटल या कुछ भी जो आपने करना है। और अगर आपके पास गिटहब कोपायलट है या कोई और भी, अ, ब्लैक बॉक्स की तरह की कोई आपके पास एक्सटेंशन इंस्टॉल्ड है, then it can help you to also work on different scenarios. तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ एस टी डॉट टाइटल और मैं इसको सेव करता हूँ कंट्रोल एस या कमांड एस दबा के based on your system, and then I open my terminal. और टर्मिनल के अंदर, टर्मिनल के अंदर मैं यहाँ पे streamlit इन्वायरमेंट को एक्टिवेट करूंगा जो मैंने ऑलरेडी किया हुआ है। I am just gonna show you conda activate streamlit underscore env. तो streamlit इन्वायरमेंट एक्टिवेट करेंगे, then you will write streamlit, लेकिन उससे पहले आपने उस फोल्डर के अंदर जाना है। अब मैं जो इन्वायरमेंट का टम-, अ, खोल के बैठा हुआ हूँ वो यहाँ पे हूँ काम कर रहा, ठीक है। तो आप देखेंगे सिंस सिक्स मंथ प्रोग्राम के अंदर हूँ। तो मैंने पहले तो चेंज करना है अपना डायरेक्टरी टुवर्ड्स streamlit. तो मैं यहाँ पे लिखूंगा सी डी स्पेस तेरह एंड then streamlit, इसके अंदर चला गया। अब इसके अंदर भी जीरो वन ऐप के अंदर मैंने जाना है, तो मैंने जीरो वन लिखा, साथ में टैब का बटन दबा दिया, देन यू कैन सी कि यहाँ पे मैं इस फोल्डर के अंदर आ गया हूँ। मैं यहाँ पे एल एस दबाऊंगा, लिखूंगा तो मेरे पास ये दो फाइलें पड़ी हुई हैं। Now I have to run this app dot py file. Streamlit लिखने के बाद रन लिखना है and then app dot py file को मैंने लिख देना है। अगर सब कुछ ठीक इंस्टॉल हुआ हुआ तो ये मेरे पास ऐप डॉट पाई जो यहाँ पे मैं लिखा है ये मेरे पास रन हो जाएगी। मैं मैकबुक यूज़ कर रहा हूँ तो इस वजह से आपके पास ये डिफरेंट किस्म का सिनेरियो आ रहा होगा। अगर आप अपनी विंडोज़ की नोटबुक यूज़ कर रहे हैं या कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं तो प्लीज़ अपना टर्मिनल पहले एक्टिवेट करें और गिट बैश को यहाँ से सिलेक्ट कर लें, ठीक है, बैश को या गिट बैश को, and then you can activate these environments. तो मैं यहाँ पे इसको streamlit run app dot py करता हूँ। जैसे मैं इसको रन करूँगा तो ये मेरे पास यहाँ पे कुछ टाइम लेगी इस ऐप को रन करने में, and then it will show me the app on my Google Chrome या कोई भी जो मेरे पास एक्टिव उस वक्त फीचर होगा। तो यहाँ पे जी मेरे पास ऐप आ गई है। तो मैंने टाइटल लिखा है माय फर्स्ट ऐप, तो मेरे पास ये ऐप मौजूद है यहाँ पे। अब मैं क्या करने वाला हूँ, दोबारा से अपने कोड पे जाता हूँ, इसको मैं चलता रहने दूंगा नीचे। अगर आपके पास ऐप ओपन ना हो तो आप इस पे भी क्लिक करके अपनी ऐप को ओपन कर सकते हैं, ठीक है, कमांड क्लिक या कंट्रोल क्लिक करके। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे अपनी फर्स्ट ऐप का नाम चेंज करता हूँ। नाम मैं रखता हूँ जनाबे वाला my first testing app for codanics, codanics course 6 months long. तो मैंने यहाँ पे ये ब्रैकेट में लिख दिया, and now if I press control S या कमांड एस तो मेरे पास आप देखेंगे ऐप ऑटोमेटिकली यहाँ पे रन होनी चाहिए, लेकिन वो नहीं हुई। तो अगर मैं दोबारा से आपको उस विंडो पे लेके जाऊं, यहाँ पे जहाँ पे मैंने ऐप बनाई है, so now you can see कि आपके पास यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आ रही हैं, री रन करने का या ऑलवेज री रन। तो मैं यहाँ पे ऑलवेज री रन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं कोई चीज़ चेंज करूँगा मेरे कोड में, कंट्रोल एस दबाऊंगा तो ये ऑटोमेटिकली फिर अपडेट हो जाएगी। ये यहाँ पे अपडेट हो गई है। So now I can see कि मेरे पास ये वाला ऐप का नाम अपडेट हो गया। Now I go back to my code. यहाँ पे जो मैंने नाम लिखा था वो वहाँ पे चला गया। आप जैसे जैसे यहाँ पे चेंजेस करके कंट्रोल एस दबाएंगे, it's going to update your code, और वो कोड बार बार अपडेट होता जाएगा इनसाइड द ऐप। तो आप देखेंगे कि सारी की सारी चीज़ें ऐप के अंदर ऑटोमेटिकली अपडेट हो रही हैं। तो ये पहला काम हो गया, टाइटल कैसे ऐड करना है। अब टाइटल ऐड करने के बाद आप इसका टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं। सो, मैं यहाँ पे लिखता हूँ एडिंग सिंपल टेक्स्ट। उसके लिए आप एस टी डॉट राइट की कमांड यूज़ करते हैं और इसके लिए आप लिख सकते हैं here is a simple text, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं इसको कमांड एस करूंगा तो आप देखेंगे वहां पे मेरे पास सिंपल टेक्स्ट आ गया, ठीक है। So now you can see कि हमारे पास टेक्स्ट आ गया। अब तीसरी चीज़ हम जो इसमें ऐड कर सकते हैं, we can actually explore some other functions, जिसमें हम कोई स्लाइडर भी ऐड कर सकते हैं और नंबर इनपुट भी। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे अब ऐड करता हूँ यूज़र इनपुट। यूज़र इनपुट लेनी है हमने, और यूज़र इनपुट के लिए हम कोई नंबर पूछ रहे हैं यूज़र से, और उसके लिए हम S T dot slider add करना चाहते हैं, ठीक है। स्लाइडर ऐड करेंगे, यहाँ पे हम फंक्शन कहेंगे कि पिक का नंबर 0 से 100 तक, ठीक है। अब मैं इसको लिखता हूँ तो मेरे पास जब नंबर आएगा नाउ यू कैन सी कि मैंने जब ये वाली चीज़ लिखी अपने पास यहाँ पे here is a simple text, तो वो सिंपल टेक्स्ट आ गया। जब मैंने यहाँ पे नंबर यूज़र से मांगना चाहा तो मैंने यहाँ पे नंबर लिखा is equal to S T dot slider, तो स्लाइडर के थ्रू नंबर लेना है मैंने, पिक का नंबर उससे कहा 0 से 100 के दरमियान। अब जैसे मैं इसको कमांड एस करता हूँ तो यहाँ पे देखें 0 से 100 के दरमियान कोई भी नंबर मैं पिक कर सकता हूँ, ठीक है, और वो हमारे पास नंबर यहाँ पे स्लाइडर के थ्रू आ भी रहा है, राइट। अब जैसे मैंने ये स्लाइडर के न-, नंबर यहाँ पे पिक किया, यहाँ पे मैं अब कमांड के अंदर लिख भी सकता हूँ या मैं इसको ये भी कह सकता हूँ print the text of number. यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ S T dot write again, वही चीज़ मैंने लिखी, एफ स्ट्रिंग के साथ हम लिखेंगे यू सिलेक्टेड, उसके बाद हम लिखेंगे यहाँ पे इस तरह ब्रैकेट लगा के नंबर को प्रिंट कर देंगे, ठीक है। अब मैं इसको कंट्रोल एस करता हूँ। अब देखिएगा जैसे ही हमारे पास यहाँ पे ऐप के अंदर मैं 43 सेलेक्ट करता हूँ 43 आ जाता है, 26 करता हूँ 23 आ जाता है, तो इंटरैक्टिव एबिलिटी हमारी इस ऐप की स्टार्ट हो गई है। सिंपल, सिर्फ लाइनें हमने 5-7 लिखी हैं कोड की और आपके पास ये इस तरीके से इंटरैक्टिव एबिलिटी स्टार्ट हो गई है, ठीक है। अब देखें यहाँ पे अगर ये इंटरैक्टिव एबिलिटी आपके पास आ गई है तो इसका मतलब ये हुआ now you can do a lot of other things. अब a lot of other things में कुछ चीज़ें अब हम करने वाले हैं और ऑलरेडी कर भी रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे समझ आ गई। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक और काम करते हैं। वो काम क्या है, मैं इस कोड के अंदर ना यहाँ पे लिखता हूँ 10। जैसे मैंने 10 लिखा, आपको भी समझ आ गई होगी कि 10 जो है ये क्या चीज़ है, लेकिन मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। पहले जो मैं 0 से 100 तक सेलेक्ट कर पा रहा था कोई भी number, now you can see कि हमारे पास, लेट मी सी, 0, 100, देन 25, यहाँ से चेंज करके इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ पहले, यहाँ पे 60 पे आ गया। अब दोबारा से मैं आपको कोड दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं लिखता हूँ 10, इसको सेव करता हूँ। अब मैं इसको ऑलवेज री रन पे क्लिक करता हूँ, यू विल सी कि जो हमने अब नंबर लिख लिया है वो डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे यहाँ पे ऑलरेडी होगा। यानी कि जब भी आप डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे कोई चीज़ रन करेंगे it will show you 10 here, ठीक है। तो ये डिफ़ॉल्ट नंबर हमने लिख दिया। तो डिफ़ॉल्ट सेटिंग अक्सर औकात आप कॉमा के बाद देते हैं। आपने पहले दो चीज़ें बताई, आपने बताया फिर जो डिफ़ॉल्ट है वो ये रखना, ठीक है। So this is how you can use the power of slider. हमने यहाँ पे स्लाइडर को इस तरीके से यूज़ कर लिया। अब हमारे पास नंबर भी आ गया, हमने स्लाइडर भी यूज़ कर लिया। अब हम एक और काम करते हैं, यहाँ पे अपना डेटा लोड करते हैं। बल्कि उससे भी पहले एडिंग अ बटन कर लेते हैं। हम बटन भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। बटन कैसे ऐड कर सकते हैं? फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ एस टी डॉट बटन, अगर ये बटन से हेलो इसके ऊपर आएगा तो आप लिख देंगे वाई हेलो देयर। मैं इसको दिखता हूँ, just a minute, just to show you कि ये हमारे पास कैसे आता है। अब देखें हमने ये वाला बटन ऐड किया। जब आप इस बटन के साथ कोई भी इंटरेक्शन करते हैं, मतलब मैं से हेलो पे क्लिक करता हूँ, हाय हेलो देयर, ये आ जाएगा। अगर मैं इस पर क्लिक नहीं करता था तो ऑलरेडी गुड बाय था, ठीक है। So you can add the conditions of button here. तो ये हम एक बटन ऐड कर सकते हैं, S T dot button से हेलो। इस बटन का नाम है से हेलो, या मैं कहता हूँ कि ग्रीटिंग्स, मैं इसका नाम ग्रीटिंग्स रख देता हूँ। यहाँ पे मैंने ग्रीटिंग्स रख दिया। नाउ यू कैन सी कि हमारे पास जब इसको हम ऑलवेज रीरन करेंगे तो ग्रीटिंग्स पे क्लिक करते आएगा हाय हेलो देयर। तो आप इस तरीके से फंक्शंस ऐड कर सकते हैं, ठीक है। समझ आ रही है बात की कि आप फंक्शंस को ऐड कर सकते हैं, राइट। अब मैं अपनी कोडिंग के अंदर वापस जाता हूं। तो ये हमने एक बटन ऐड किया यहाँ पे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे लिखता हूं add radio button with options. अब देखिएगा मैंने यहाँ पे एक रेडियो बटन ऐड किया, मैंने जनरा पूछा एस टी डॉट रेडियो के साथ और मैंने पूछा what's your favourite movie genre, comedy, drama या डॉक्यूमेंट्री, ठीक है। तो वो जॉनरा के अंदर स्टोर हो जाएगा। ये अब रेडियो बटन है जिसमें आप चेक की ऑप्शन रखते हैं। अब जैसे मैं इसको विंडो पे लेके जाता हूँ, यू कैन सी कि हमारे पास what is your favourite movie genre, यहाँ पे आ जाएगा ड्रामा, डॉक्यूमेंट्री या comedy, and you can actually select those data sets based on the user input, ठीक है। आपके पास ग्रीटिंग्स भी है, hi hello there, what's your favourite movie genre, आप यहाँ से पूछते हैं and then you can actually do the functions. इस तरीके से आप बटन्स को ऐड कर सकते हैं। अब रेडियो बटन के अलावा भी बहुत कुछ है, ठीक है। अगर आप चाहें तो इसका जनरा को प्रिंट भी कर सकते हैं, you selected genre this one, तो ये वहां पे प्रिंट होना स्टार्ट हो जाएगा। सिंपली आप कुछ भी सिलेक्ट करें तो यहाँ पे आना स्टार्ट हो जाएगा। अब हम एक और काम करते हैं, ऐड अ स्लाइडर या add a drop down list. हम ड्रॉप डाउन लिस्ट को ऐड करते हैं और ड्रॉप डाउन लिस्ट को ऑप्शंस के थ्रू ऐड कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल हम ऑप्शंस रखते हैं, सिलेक्ट बॉक्स रखते हैं और हम पूछते हैं how would you like to be contacted, how would you like to be contacted, email से, होम फोन से या मोबाइल फोन से, ठीक है। सो जैसे मैं इसको क्लिक करता हूँ, you can see the change here कि आप ड्रॉप डाउन को क्लिक करेंगे और इसमें होम आ जाएगा, फोन आ जाएगा, मोबाइल फ़ोन आ जाएगा और whatever you want to do, ठीक है।
ये हो गया हमारे पास इस तरीके से ड्रॉप डाउन लिस्ट आ गई, राइट जी। ये ड्रॉप डाउन लिस्ट आ गई and with this drop down list you can do a lot of other things. कैसे, अभी मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। आप क्या कर सकते हैं, इसी ड्रॉप डाउन लिस्ट को you can actually put into the side bar, ठीक है। मैं यहां पे लिखता हूं add a drop down list on the left side bar. अब यही चीजें उठा के आप साइड बार पे भी लेके जा सकते हैं। आपने लिखना क्या है, सिर्फ साइड बार ऐड करना है सेंटर में, बाकी सारा कुछ वही है, ठीक है। अब देखिएगा, लेट मी सी, इसको मैं कमेंट आउट करता हूं ताकि आपके पास ये भी सेव रहे और दूसरा भी सेव रहे, ठीक है। सो जैसे मैंने इसको लिखा, नाउ यू कैन सी कि हमारे पास साइड बार ओपन हो गई है। होम, फोन, ईमेल, होम, जो भी आपने सेलेक्ट करना है वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद हम यूजर इनपुट भी पूछ सकते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ ऐड योर सेल फोन या व्हाट्सएप नंबर, ठीक है। अब यहाँ पे हम टेक्स्ट इनपुट लेंगे। जब भी आप टेक्स्ट इनपुट लिखेंगे then you can ask a user कि क्या इंफॉर्मेशन देनी है, ठीक है। अब देखिएगा ज़रा, मैं इसको सेव करता हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे देखें जी, मैंने ये टेक्स्ट इंफॉर्मेशन मांगी इनसे and I can actually ask for the text information, और जैसे मैं इसको शो करवाऊंगा यू कैन सी कि इंटर योर व्हाट्सएप नंबर यहाँ पे आ जाएगा। अब इसकी सेंस नहीं बन रही, I should put it there, ठीक है। तो मैं इसको वापस ले जाता हूँ और इसके अंदर भी S T dot side bar लिखता हूँ, डॉट टेक्स्ट इनपुट लिखता हूँ, and then you can see कि ये साइड बार पे आ गया, सिंपल। और आप इस साइड बार को इस तरीके से अपनी तरफ से ड्रैग भी कर सकते हैं and this is how you can work, ठीक है। यहाँ पे कोई भी नंबर आप लिख देते हैं, ठीक है। And after that you can also do some other things. वो कौन सी सम अदर थिंग्स है, आप एडवांस लेवल भी इसके देख सकते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। आप फाइल अपलोडर ऐड कर सकते हैं कि किसी ने कोई डाटा अपलोड करना है तो आप यहाँ पे लिखेंगे upload file, uploaded file S T dot file uploader choose a C S V file, type हमने सी एस वी रख दी है, ठीक है। तो इससे क्या होता है बेसिकली, जब भी कोई बंदा सी एस वी फाइल अपलोड करेगा that will be stored into uploaded file, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये भी मैं इसको S T dot side bar में ऐड कर देता हूँ और जैसे मैं इसको साइड बार में ऐड करूंगा, ये रहा इसका code, and you can actually find a फाइल अपलोडर, और इस फाइल अपलोडर के अंदर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके से आपकी फ़ाइल जो है वो यहाँ पे क्लिक करने से अपलोड हो जाएगी। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपके पास फाइल अपलोडर ओपन हो जाएगा and then you can upload a C S V file, ठीक है, राइट। अब यहाँ पे आपने देखा कि आप सी एस वी फाइल भी अपलोड कर सकते हैं, you can do a lot of things. अब जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ वो है कि हम एक डेटा ऐप, ऐप कैसे बनाते हैं और उसके अंदर ये सारा कुछ कैसे कर सकते हैं। यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया कि you can do a lot of things based on the data set, और यहाँ पे अपलोड करके you can also create multiple kind of questions. अब यहाँ पे क्लियर हो गया सारा कुछ। हम अब क्या करते हैं, एक लाइन प्लॉट बना के देखते हैं कैसे बनता है, ठीक है। और उसके लिए हम कोई भी सिंपल सी प्लॉटिंग की टेक्निक यूज करेंगे। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। मैं यहाँ पे क्रिएट अ लाइन प्लॉट इसको हम लिखते हैं। तो आप इस तरीके से डेटा और ये मल्टीपल डेटा आप खुद से जनरेट कर सकते हैं नमपाई और पांडास को यूज़ करके। आप नमपाई और पांडा को भी इंपोर्ट करेंगे। यहाँ पे मैं यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ numpy as N P, import pandas as P D, इनको इंस्टॉल किया हुआ है हमने। तो ये क्या करेगा, एक रेंज बनाएगा 1 से 11 और उसकी बेस पे हर एक के अंदर 10 जमा करता रहेगा। ये रैंडम डेटा मैंने जनरेट कर लिया। रैंडम डेटा जनरेट करके line chart on the data set मैंने बनाया, S T dot line chart. तो जैसे मैं इसको कंट्रोल एस करूंगा, it will show me a line chart like this, ठीक है। तो अभी इसी ऐप के अंदर ये लाइन चार्ट बन गया, ये बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, and you can actually create multiple kind of things on this line chart. आप इसको जूम आउट भी कर सकते हैं, आप जूम इन भी कर सकते हैं, एंड, uh, ये देखें इस तरीके से उठा के जो मर्जी आप इससे कर लें, ठीक है। तो ये S T dot line chart हमने बनाया, save as C S V G B, save as P N G B, V O source भी, and you can do a lot of other things by using S T dot line chart, ठीक है। और ये लाइन चार्ट सिर्फ S T dot line chart सिर्फ लाइन चार्ट ही नहीं बनाता, it can do a lot of things. And that brings to our second, um, जो हमारी, uh, ऐप है उसकी तरफ हम अब चलते हैं। अब हमको रियल डेटा से कोई ऐप बनाने की कोशिश करते हैं, फिर आहिस्ता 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 उसमें फंक्शंस ऐड करते जाएंगे। ये सारे के सारे फंक्शन जो अभी मैंने आपको दिखाए हैं, इसकी एक प्रॉपर चीट शीट अवेलेबल है और वो चीट शीट आप यूज़ करके कुछ भी कर सकते हैं। आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ चीट शीट की ज़रूरत है। वो चीट शीट मैं आपके सामने ले आता हूँ। आप जब streamlit के ऊपर जाते हैं तो इस ऐप के अंदर गैलरी में जाते हैं ना, तो ये रही streamlit की चीट शीट।
चीट शीट के अंदर सारे के सारे कोड्स होंगे which you can use and then you can create your own app. ये रहे जी सारे कोड। आप इसमें मार्कडाउन भी लिख सकते हैं, टेक्स्ट भी लिख सकते हैं, आप सब हेडर भी लिख सकते हैं। अच्छा, बारी बारी देखते हैं। सबसे पहली चीज़, अगर आपने अपनी ऐप के अंदर सिर्फ और सिर्फ ये वाला डिस्प्ले करना है text, then you have to focus on these methods. S T dot text, S T dot markdown, caption, LaTeX, write, write, title, header, sub header and code, कुछ भी आप प्रिंट करवा सकते हैं। अगर आपने इंटरैक्टिव विजेट्स लेके आनी है तो बटन भी ऐड कर सकते हैं, डेटा, डेटा एडिटर भी, चेक बॉक्स भी, रेडियो भी, सिलेक्ट बॉक्स भी, मल्टी सिलेक्ट भी, स्लाइडर भी, सिलेक्ट स्लाइडर भी, टेक्स्ट इनपुट भी, नंबर इनपुट भी, text area, date input, a lot of other things. और इसके अलावा आप डेटा को डेटाबेसेस के साथ कनेक्ट भी कर सकते हैं। You can display the data like this, you can display the media, image, video, कुछ भी आप वहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं अगर आपने अपलोड किया हुआ है उसी डायरेक्टरी के अंदर। आप ऑडियो, वीडियो, यूट्यूब की वीडियो कुछ भी डाल सकते हैं। आप कॉलम्स वाइज किसी भी चीज़ को चेंज कर सकते हैं। आप चैट बेस्ड ऐप बना सकते हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया। You can use the control flow system, you can do a lot of things, मतलब मल्टीपल काम आप इससे कर सकते हैं। और ये चीट शीट बहुत अहम है जब भी आपने काम करना है, और ये एक बंदे ने बाकायदा ऐप के थ्रू आपको प्रोवाइड की हुई है। ठीक हो गया जी, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। ये चीट शीट जो है ये बहुत ज़रूरी चाहिए। होपफुली आपको समझ आ गई होगी। अब अगले लेक्चर के अंदर हम मूव करते हैं।